दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा जीन फ्रांसिस लेटार्ट का एक वर्क The Postmodern Condition Are Report on Knowledge तो जब आप नेट का प्रिप्रेशन चालू करोगे तो जीन फ्रांसिस लेटार्ट आपको Post Structuralism में पढ़ने के लिए मिलेंगे तो हम इस book के depth हो नहीं जाएंगे as usually हम बात करेंगे इसमें एक बहुत ही जो main concept है जिसका नाम है Meta Narrative हम उस concept के बारे में बात करेंगे क्योंकि वो concept need के point of view से बहुत ज़्यादा important है चलिए दोस्तो विडियो को सुरू करते है जो यह concept है Meta Narrative वो यह बताता है कि the believe in stability unity of the modernist people called Meta Narrative तो यानि कि जो आज कल के लोग हैं जो modern लोग हैं तो वो stability में बिलीव करते हैं और unity में बिलीव करते हैं तो यह सिर्फ belief करने की बाते हैं वो ऐसा करते नहीं हैं सिर्फ इसकी बाते करते हैं इसको example से देखते हैं दो example लेंगे हमको और यह जो concept है Meta Narrative वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा पहला concept लेते हैं हम अपने देश के उपर तो जैसा कि हम लोग इंडिया में रहते हैं और इंडिया एक democratic country है और ऐसा बोला जाता है कि इंडिया जो है और यह कुछ हद तक सही भी है कि इंडिया जो है वो peaceful देश है सांती प्रिये देश है लेकिन अगर आप critically इस चीज को देखो दियान से अगर इंडिया को observe करो तो आप क्या दिखोगे कि हमेशा कहीं न कहीं दंगा चलते रहता है वो caste के नाम पर हो सकता है वो religion के नाम पर हो सकता है तो अगर हम caste के नाम पर religion के नाम पर अगर हर एक जगा rights करते चलते हैं हर एक जगा दंगा कर रहे हैं तो फिर कैसे हम सांती प्रियेदेश हो सकते हैं जब हम लोग को अपने में नहीं पट रहा है तो कहां से हम लोग सांती प्रियेदेश हो सकते हैं कैसे हम लोग बोलेंगे जब हम लोग को दू का पहड़ा नहीं जब दू का जो टेबल है वह हम लोग को नहीं आता है तो कहां से हम लोग multiply और divide करना चालू करतेंगे होई नहीं सकता है तो meta narrative इसी को बोला जाता है कि आप बात तो करते हो unity की आप बात तो करते हो stability की लेकिन आप उसको अमल नहीं करते आप उसको follow नहीं करते दूसरा example लेते हैं कि आज हर एक जो देश है हर एक country वो बोलता है कि मैं war नहीं करना चाह है था सब लोग को पता है कि war से जंग से हम लोग को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा अगर कोई भी country आज के time पर अगर war करती है तो बहुत ज़्यादा उसको नुकसान उठाना पड़ेगा तो इसके बावजूद भी सब लोग जानता है कि war जो है जंग जो है वो आप ये बोल रहे हो कि war जो है वो सही चीज नहीं है युद्य जो है सही चीज नहीं है और दूसरी तरफ आप परमानु बंबनाय जा रहे हो आप मिसाइल बना रहे हो तो कैसे आप यह दोनों बात्तों को एक सनद बोल सकते हो जैसे कि एक मोभी है जिसका की नाम है Iron Man तो आ कि मैं लोगों को बचा रहा हूं इससे लोग बचेंगे लेकिन रियालिटी क्या है कि आप अपने आपको बचाने के लिए गर किसे दूसरे को मार रहे हो तो वो तो एक जंग का छोड़ा सपार्ट है न तो यही बात है मेटर निरेटिव इसी के बारे में बात करता है कि हम बा कारते जाते हैं उसी चीज के विपरीत काम करते जाते हैं तो दोस्तों मेटर निरेटिव यही इसी चीज के बारे में बात करता है अब दोस्तों आगे हम नेट से रिलेटेट 5 MCQ देखेंगे जो की काफी इंपोर्टेंट है पहला कोस्टन है दोस्तों की I think the ुपस्तिस and genius than any others I have ever seen तो यह जो लाइन है वो किसके द्वारा लिखा गया है या फिर किसके द्वारा यह बोला गया है यह लाइन किस ने बोला है जिसका एंसर होगा विलियम टेमपर तो विलियम टेमपर ने यह लाइन बोली है कि I think the इस्टल्स ओफ फिलारिस तो हैब मोर रेसेस ओफ विट एंड जिनियस देन एनी अधर्स आई है अब एबर सी दोस्तों दूसरा कोश्चन है वन अब दे अर्लियस्ट अर्लियस्ट सेंटिमेंटल नोबेल डेविट सिंपल वाज रिटेन भाई तो जो डेविट सिंपल जो एक सेंटिमेंटल नोबेल है वो किसके द्वारा लिखा गया था और इसका एंसर है सारा फिलिंग जो पहला कोपीराइट है जिसको पहस्ता आँल जा बॉला जाता है कि स साल अग्या गया तो कोपीराइट आप सब लोग जानते हो एक сторон आवं प्रेशी लोग मालिकाना अधिकार है, संपत्ति उसका है, ठीक है, तो कोपी राइट एक्ट जो है, जिसको स्टैचू अफ एन भी जाना जाता है, वो किस एयर में आया था, जिसका की एंसर है, 1709 इन वीच नोबेल, दस दा मैन अप दा हिल, रिकाउंट इस लाइफ स्टोरी अप दा प्रोटागनिस्ट, तो किस नोबेल में मैन अप दा हिल जो है, वो आपको प्रोटागनिस्ट के रूप में मिलेगा, जिसका की एंसर है, टॉम जोंस, अगला कोश्चन है, फ्रेंच रिव इंगलूशन, ये किस के द्वारा कम पोच किया गया है, जिसका की एंसर है, विलियम ब्लैक, तो दोस्तों, आज जो हमारी वीडियो थी, यहीं पर खतम होती है, और वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद,